राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल ShantiGanga पर स्वागत है। बागेश्वर बालाजी महाराज की जय। दोस्तों, यदि आप भी बागेश्वर बालाजी महाराज के भक्त हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा।
दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कुछ लोगों के जीवन में आए दिन कई कोई ना कोई परेशानी आ ही जाती है, जिस कारण वो ना जीवन को अच्छी तरह से जी पाते हैं और ना ही अपने जीवन में वो सब प्राप्त कर पाते हैं जिसके इच्छुक वो होते हैं। तो अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है दोस्तों, तो चलिए आज इस वीडियो में हम ऐसे ही उपाय बताएंगे जो मानव जीवन की कई परेशानियों को दूर करते हैं। आपके जीवन में सुख शांति और समृद्धि जरूर आ जाएगी दोस्तों, यदि आप इस उपाय को करते हैं। और दोस्तों, उपाय जानने के लिए आपको वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, चलिए आपको बता दें कि सोमवार का दिन भोलेनाथ के भक्तों के लिए बहुत खास होता है। वैसे तो शिव जी भोले भंडारी हैं जो एक लोटा जल और बिल्व पत्र से ही प्रसन्न हो जाते हैं, लेकिन अगर आपको कुछ उपाय अगर आप कर लेते हैं, इस दिन कर लेते हैं, आप सोमवार के दिन कर लेते हैं कोई उप, कुछ उपाय, या आप एक लोटा जल से और बिल्व पत्र से भोलेनाथ को प्रसन्न करना चाहते हैं, तो ऐसे तो वो हो ही जाते हैं, लेकिन इसके अलावा भी यदि आप कोई उपाय कर लेते हैं तो आपकी मन्नत पूरी होने लगती है। आपकी जो भी मन में इच्छा होती है वो अवश्य ही पूरी होने लगती है। दोस्तों, सोमवार के दिन आप दो लौंग लेकर शिवालय जाएं। आपको ध्यान रखना है केवल दो लौंग लेने हैं, फूल वाले लौंग लेने हैं और दो लौंग लेकर आपको शिव जी के मंदिर जाना है, शिवालय में जाना है और साथ में एक लोटा जल भी आप लेकर जाएं। और ओम नमः शिवाय इस मंत्र का निरंतर आप जाप करते हुए एक लोटा जल शिवलिंग पर अर्पित कर दें। आपको जल ले जाना है, उसमें आप सादा पानी ले सकते हैं और उसमें थोड़ा सा गंगा जल मिला सकते हैं। अगर आपके घर गंगा जल नहीं है तो भी आप एक लोटा जल ले जा सकते हैं। और उसके बाद आप शिवलिंग पर वो जल चढ़ा दें और ओम नमः शिवाय मंत्र का निरंतर जाप करते रहें। इसके बाद आप जो दो लौंग लेकर गए हैं उसे भी शिवलिंग पर चढ़ा दें। इसके बाद आप वहां पर एक घी का दिया जला दें और आप चाहें तो सरसों के तेल का दिया भी जला सकते हैं। और जो दिया आप जलाएं आप उसमें भी एक लौंग डाल दें। लौंग वाला दिया मन्नत का दिया होता है दोस्तों। जब आप आपकी कोई मन्नत होती है या आप उस विश को, उस मन्नत को पूरी करना चाहते हैं तो आप दिए में लौंग जरूर डालें और फिर वह दिया जला दें। इससे आपका हर कष्ट दूर हो जाएगा दोस्तों, और यकीन मानिए जल्दी ही आपके जीवन से हर परेशानी दूर हो जाएगी और साथ ही आपकी मनोकामना भी पूरी हो जाएगी। दोस्तों, रुके हुए कार्यों की सिद्धि के लिए ये प्रयोग बहुत ही लाभदायक है। हर महीने में आने वाली गणेश चतुर्थी को गणेश जी का ऐसा चित्र या दुकान घर या दुकान में लगाएं दोस्तों, जिसमें उनकी जो सूंड है वो दाईं ओर मुड़ी हुई होनी चाहिए। इसे आप ध्यान से देख लें दोस्तों, बायां और दायां आपको पता होना चाहिए। तो अगर आपका कोई कार्य ऐसा है जो बहुत समय से पूरा नहीं हो पा रहा या आपको लगता है कि इसको पूरा होना असंभव है, तो आप उस काम के लिए इस उपाय को कर सकते हैं। हर महीने में जो गणेश चतुर्थी आती है, हर महीने गणेश चतुर्थी आती है दोस्तों, साल में एक बार नहीं, हर महीने आती है। आप कोई भी पंचांग देखकर इस बात का पता लगा सकते हैं। तो उस चतुर्थी को आप, गणेश चतुर्थी को आप एक गणेश जी का चित्र लाएं और उसे अपने घर या दुकान पर लगाएं, जिसमें उनकी जो सूंड है वो दाईं ओर मुड़ी हुई होनी चाहिए। उसके आगे, उस चित्र के आगे आपको लौंग और तथा सुपारी रखनी है और उनकी आराधना करनी है, गणेश जी की आराधना करनी है और ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का जप करना है जितना आपसे हो सके। जब भी कहीं काम पर जाना हो तो एक लौंग और सुपारी को हाथ में लेकर जय गणेश काटो कलेश बोलकर लौंग और सुपारी को साथ लेकर चले जाएं, काम सिद्ध होगा दोस्तों। लौंग को मुंह में रख लें और सुपारी को वापस लाकर गणेश जी के आगे रख दें। देखेंगे आप कि आपका काम जो भी, जिस भी असंभव काम के लिए आप जा रहे हैं या किसी काम की इच्छा लेकर, पूरी होने की इच्छा लेकर आप जा रहे हैं, वो आपका काम ज़रूर पूरा होगा। दोस्तों धन लाभ के लिए आप कच्ची घानी के तेल के दीपक में लौंग डालकर हर मंगलवार हनुमान जी की आरती करें। इससे आपको धन लाभ होना शुरू हो जाएगा और ऐसा लगातार आप 21 मंगलवार करें, इससे आपको अवश्य फायदा मिलेगा। दोस्तों ये आज के थे ऐसे उपाय जो आपको आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि जरूर दिलाएंगे दोस्तों। और हर इंसान की इच्छा होती है उसका जीवन सुखी रहे, संपन्न रहे और उसके घर में शांति रहे, प्रेम बढ़ा रहे घर के सदस्यों में। तो इसी उम्मीद के साथ कि आपके जीवन में अगर जो भी कष्ट हैं वो ज़रूर दूर हो जाएंगे और आपके उज्जवल भविष्य की कामना के लिए आज के लिए आपसे विदा लेना चाहूँगी। कल फिर मिलती हूँ नई जानकारी के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और आपने वीडियो अंत तक देखी, मेरी बात को ध्यान से सुना, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।